कि खुश किस्मती उसके पास जिसके पास यार है यार बिना क्या जीना दोस्त बिना जिन्दगी वेकार है मौत के खौफ से यार बचाएगा जिन्दगी जीना तुम्हें यार सिखाएगा मौत के खौफ से यार बचाएगा जिन्दगी जीना तुम्हें यार सिखाएगा बले ही लागवार तुझे सताएगा होगी तुझे मुसीबत तु उसे अपने पास पाएगा दोस्ती ऐसी चीज है यह आखरी वाली लाइन गौर फर्माने वाली है कि दोस्ती ऐसी चीज है कि मुश्किलों से गिरा हो अगर तु उसके मरने के बाद उसकी रूह आकर तुससे बोलेगी कि डर्मत सब्तीक हो जाएगा अब यहाँ पर कुछ लोग होंगे जो शराब के शोकीन होंगे उनको यह शायद पसंद आए कि शरारत करता हूँ साजिश नहीं प्यार करता हूँ दिखावा नहीं आशिकी करता हूं अवारा नहीं हाँ माना पी लेता हूं कभी कबाद शराब शौकीन हूं शरावी नहीं अब दो रसमें क्या चीज होती है पहले मैं आपको बता दूँ शायर जो रहता है वो अपनी बातों को कम से कम लाइनों में बोलने की कोशिश करता है तो सुनियेगा पहली यह है कि मुझे मन्जिल की परवा नहीं अगर तू साथ है मेरे मैं तो बस रास्तों को लंबा करने की कोशिश में लगा रहता हूं अगली यह है कि बहुत कम लोगों को समझ में आती है क्योंकि बहुत छोटी से रहती हो और बहुत बड़ी बात हो जाती है कि अक्सर नींद खुल जाती है उसका खयाल आते ही वरना एक समय था हम सोया करते थे उसका खौप देखने को लास्त में एक छोटी सी पोयम सुनाना चाहूंगा शायद मैं प्यार का इजहार न करूँ शायद मैं दिल से बात न करूँ तुम बसी हो इस दिल में शायद ये मैं बता न सकूँ शायद तुम मुझे मिली न होती तो शायद दिल तनहा ही रहता शायद तुझे देखा न होता तो शायद इन आखों में तेरा चेहरा न होता शायद तुस्से बात न की होती तो शायद इन लबों पे तेरा नाम न होता शायद ये रिष्टा आगे बड़ा ही नहोता तो शायद मया खड़ा ही नहोता शायद तु धोका ना देती तो शायद ये रिष्टा आज भी होता शायद तु मुझे आगे याद करे शायद तु मुझे फिर से प्यार करे पर वक्त कहां लोट कर आता है मेरी जाने मन शायद तूस वक्त का इंतजार करें शायद तूस वक्त का इंतजार करें थैंक यू सो मच